ਪੁਰਖ ਸੁਭਾਗਾ, ਨਾਨਕ ਤਿਸ ਬਲਿਹਾਰਨੈ ਜਿਸ ਏਵਡ ਭਾਗਾ। ਜਾਂ ਪਿਰ ਅੰਦਰ ਤਾਂ ਤਨ ਬਾਹਰ, ਜਾਂ ਪਿਰ ਬਾਹਰ ਤਾਂ ਤਨ ਮਾਹਰ, ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਬਹੁ ਫੇਰ ਫਿਰਾਵੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੰਗ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਹਰ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸੱਚ ਸਮਾਹਰ। ਆਹਰ ਸਭ ਕਰਦਾ ਫਿਰੈ, ਆਹਰ ਇਕ ਨਾ ਹੋਏ, ਨਾਨਕ ਜਿਤ ਆਹਰ ਜਗ ਉਧਰੈ, ਵਿਰਲਾ ਬੂਝੈ ਕੋਏ। ਵੱਡੀ ਹੂੰ ਵੱਡਾ ਅਪਾਰ ਤੇਰਾ ਮਰਤਬਾ, ਰੰਗ ਬਰੰਗ ਅਨੇਕ ਨਾ ਜਾਪਨ ਕਰਤਬਾ। ਜੀਆਂ ਅੰਦਰ ਜੀਉ ਸਭ ਕਿਛ ਜਾਣ ਲਾ, ਸਭ ਕਿਛ ਤੇਰੈ ਵਸ ਤੇਰਾ ਕਰ ਭਲਾ। ਤੇਰੈ ਕਰ ਆਨੰਦ ਵਧਾਈ ਤੁਧ ਕਰ, ਮਾਨ ਮਹਿਤਾ ਤੇਜ ਆਪਣਾ ਆਪ ਜਰ। ਛੜਤੇ ਬਾਜਰ ਸੋਹਨ ਵਿਚ ਵਾਪਾਰੀਏ, ਵਖਰ ਹਿਕ ਅਪਾਰ ਨਾਨਕ ਖਟੇ ਸੋ ਧਨੀ। ਕਬੀਰਾ ਹਮਰਾ ਕੋ ਨਾਹੀ ਹਮ ਕਿਸ ਹੂੰ ਕੇ ਨਾਹੀ, ਜਿਨ ਇਹ ਰਚਨ ਰਚਾਇਆ ਤਿਸ ਹੀ ਮਾਹਿ ਸਮਾਹੇ। ਸਫਲਿਓ ਬਿਰਖ ਸੁਹਾਵੜਾ ਹਰ ਸਫਲ ਅੰਮ੍ਰਿਤਾ, ਮਨ ਲੋਚੈ ਉਨ ਮਿਲਨ ਕੋ ਕਿਉ ਵੰਜੈ ਕਿਤਾ। ਵਰਨਾ ਚੇਨਾ ਬਾਹਰ ਉਹ ਅਗਮ ਅਜਿਤਾ, ਓਏ ਪਿਆਰਾ ਜੀ ਕਾ ਜੋ ਖੋਲੈ ਪਿਤਾ। ਸੇਵਕ ਕਰੀ ਤੁਸਾੜੀਆਂ ਮੈਂ ਦੱਸਿਓ ਮਿਤਾ, ਕੁਰਬਾਣੀ ਵੰਜਾ ਵਾਰਣੈ ਬਲੇ ਬਲ ਕਿਤਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
प्रणाम जी सभी को, राम राम, सनातन धर्म की जय। मैं आज आपको एक ऐसे परिवार से मिलाने जा रहा हूँ जिस परिवार में इतनी खुशियाँ आई हैं और खुशियाँ कारण है ये बिटिया, जिन्होंने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में टॉप किया है जम्मू में Arts Stream में, यानी कि Arts Stream में इनका ओवरऑल Jammu Kashmir में फिफ्थ रैंक है और जम्मू में इन्होंने टॉप किया है। मैं इन्हें और इनके पूरे परिवार को बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ। इस बिटिया रानी का नाम है Chamandeep Kour और इनके पिताजी इंडियन एयरफोर्स में हैं और इनकी सिस्टर और इनकी माताजी यहाँ मौजूद हैं। मैं चाहूँगा कि आप भी इस फैमिली को मुबारकबाद दें और ऐसे ही बच्चियाँ हमारा जो है Jammu Kashmir का नाम रोशन करते रहे, क्योंकि अभी हमने देखा जितने भी रिजल्ट्स आ रहे हैं सब में जो हमारी बच्चियाँ हैं वही टॉप कर रही हैं। चाहे वो यूपीएससी के रिज़ल्ट भी आप देखो तो जो पहले तीन टॉपर्स हैं वो सब हमारी यहाँ की बेटियाँ ही हैं, और जिन्होंने सेवन्थ रैंक लिया है वो भी हमारे पुंछ की बेटी हैं, जिन्होंने इतने अच्छे नंबर लिए हैं। तो इनके परिवार को बहुत बहुत शुभकामनाएं, आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
Thank you.
अभी जो आपके इतने अच्छे नंबर आए हैं, थोड़ा सा बताएंगे कहाँ कहाँ आपकी पढ़ाई रही, कहाँ कहाँ स्कूलों में आपने पढ़ाई की, टीचर्स ने, और कितना योगदान रहा आपकी फैमिली का?
मैंने अपनी जो स्टडीज़ हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ वो Kotwal National Institute of Teaching से की। वहाँ पर नाइन्थ से लेकर ट्वेल्थ स्टैंडर्ड तक है। उससे पहले मैं अपनी जो स्कूलिंग है टेंथ तक वो भी मैंने उसी स्कूल की एक छोटी ब्रांच से की थी, निट ग्रीन मॉडल एकेडमी से।
अगर मैं बात करूँ अपने स्कूल की, जहाँ से मैंने 11th और 12th की, वहाँ के जो प्रिंसिपल थे बहुत बहुत ज़्यादा अच्छे थे, प्रोफेसर जे एल कोतवाल और हमारी मैम बिमला बलोरिया मैम, वो बहुत ज़्यादा अच्छे थे। उनका स्कूल का जो एक एडमिनिस्ट्रेटिव सिस्टम है, मुझे लगता है कि वो बहुत ज़्यादा बेस्ट है। मतलब as a student I will say कि उनकी जो स्कूल की सिस्टम है, जो टीचर्स हैं वो बहुत ज़्यादा सपोर्टिव हैं, बहुत इनकरेजिंग है। और मुझे कहीं भी किसी स्टेप पे नहीं लगा, क्योंकि जब मैंने स्टार्टिंग में एडमिशन लिया था तो थोड़ा सा डाउट था कि पता नहीं अलग अलग स्कूल्स हैं, थोड़ा सा डर भी था। बट टीचर्स बहुत ज़्यादा अच्छे थे, स्पेशली जो हमारे आर्ट्स के टीचर्स हैं, क्योंकि सब टीचर्स को तो मैं नहीं जानती, बट उन्होंने बहुत अच्छे से हमें पढ़ाया। और मेरे जो सब्जेक्टिव टीचर्स थे उन्होंने हर पॉइंट पे इतनी सपोर्ट की कि मुझे लगा ही नहीं कि मुझे ट्यूशन्स की ज़रूरत है।
अच्छा, अब चमनदीप अब फर्दर आगे क्या कर रहे हैं? एंट्रेंस दिया आपने सी यू ई टी का और क्या फर्दर प्लान्स हैं आपके?
अभी फ़िलहाल मैंने सी यू ई टी के एग्ज़ाम दिए, उसमें मेरे 5 सब्जेक्ट्स थे, तो वो एग्ज़ाम मेरे हो गए हैं। अब रिज़ल्ट के बाद ग्रेजुएशन करनी है और ड्रीम तो मेरा है कि मैं सिविल सर्विसेज की तरफ मेरा ज़्यादा ध्यान है।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। तो ये खुद से ही सोचा है या मतलब कोई अपने रिलेशन में है जिन्हें देखा आपने तो आपने भी सोचा कि आप भी यही मतलब सिविल सर्विसेज की तरफ जाएंगे?
नहीं नहीं, रिलेशन में तो कोई ऐसा नहीं है, बट हाँ, जब मैं 10th में थी तो उस टाइम पर लॉकडाउन था और लॉकडाउन के टाइम पर मतलब घर पे ही रहते थे। तो उस टाइम पर जब मैं थोड़ा गूगल यूट्यूब से अटैच हो गई, फिर मैंने थोड़ा ये चीज़ें देखना शुरू की, आई ए एस I P S क्या है, किस तरीके से बच्चे जो हैं वो इस चीज़ के बारे में और क्यों ये चीज़ें करना ज़रूरी हैं। फिर मुझे लगा कि हाँ, फिर मैंने सोचा कि मैं अपने 10th की परसेंटेजेस देखूँगी। फिर मैंने अपना इंटरेस्ट देखा कि किन सब्जेक्ट्स में मैं खुद को थोड़ा मतलब इंजॉय करती हूँ पढ़ना, और मुझे लगा कि शायद ह्यूमैनिटीज़ जो स्ट्रीम है वो मुझे बेस्ट सूट करती है, इस वजह से मैंने आर्ट्स रखा।
ओके।
तो तभी मुझे यूपीएससी की तरफ थोड़ा ज़्यादा इंटरेस्ट हो गया कि नहीं, वो एक ऐसी फील्ड है जहाँ पर मुझे शायद सक्सेस मिल सकती है।
आपके पापा जी इंडियन एयर फोर्स में हैं और मदर हाउस वाइफ हैं। फैमिली का कितना सपोर्ट रहता है और बीइंग ए गर्ल चाइल्ड आपको कितना सपोर्ट मिला है घर घर से?
पापा हमेशा से बहुत सपोर्टिव हैं, जैसे कि हर एक बेटी के लिए ऑफ कोर्स पापा इज़ द हीरो. सो मेरे केस में भी यही है, पापा हम हमेशा से मुझे बहुत सपोर्ट करते हैं। इवन जब मेरे 11th में सब्जेक्ट चूज़ थे तब भी पापा ने मुझे नहीं कहा कि 10th में थोड़े मार्क्स, क्योंकि ऐसा होता है कि जब आपके 10th में थोड़े से अच्छे मार्क्स आते हैं तो सभी कहते हैं कि मेडिकल नॉन मेडिकल बेस्ट है, आर्ट्स क्यों रख रहे हो। बट पापा ने कहा कि आप वही स्ट्रीम चुनो जहाँ पर आपको लगता है कि आप इंडिपेंडेंटली स्टैंड कर सकते हो, किसी के कहाव में नहीं आना है। और इस वजह से फिर मैंने आर्ट्स भी चुन पाई। और अगर मैं बात करूँ अपने फैमिली एटमॉस्फेयर की, तो मेरी फैमिली बहुत ज़्यादा सपोर्टिव है, स्पेशली मेरी मम्मा। उन्होंने मतलब मुझे हर चीज़ में ना एक पॉजिटिव, कहते हैं ना आपको पुशअप देना, तो वो चीज़ मुझे हमेशा मम्मा इनकरेज करते थे कि कोई भी चीज़ है, मतलब सिर्फ पढ़ाई नहीं, चाहे फैमिली में किस तरीके से रहना है, कैसे पढ़ाई करनी है। और कभी भी मेरी फैमिली जो थी वो मेरी पढ़ाई में कोई ऑब्स्टिकल नहीं बनती थी, वो चीज़ सबसे बेस्ट है। मुझे कभी नहीं कहते थे कि आप वहाँ पर जाओ पढ़ाई पढ़ाई, वो कहते थे आप पढ़ो, जहाँ आपको मन करता है आप वहीं पे जाओ।
अब बाकी नेसेसरी नहीं है।
बहुत अच्छा। मैं चाहूँगा कि इस पूरी फैमिली को आप शुभकामनाएं दें। चमनदीप की जो माता जी हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं, उनसे भी हम बात करेंगे। मैम, आपका नाम क्या है और कितने खुश हुए जब बिटिया ने इतने अच्छे नंबर लाए, और जैसे इन्होंने कहा कि आप बहुत सपोर्ट करते हैं, क्या आप अपनी तरफ से बात करेंगे?
मेरी बेटी, मेरे को बहुत खुशी हुई जब मेरी बेटी ने अच्छे मार्क्स लिए। मेरे को बहुत अच्छा प्राउड फील हुआ कि मेरी बेटी इतने अच्छे मार्क्स लेके आई है। गॉड गिफ्टेड बच्चे होते हैं जो ऐसे मेहनत करते हैं। हमने भी इसका सपोर्ट किया, मगर इसने अपनी लाइफ में खुद ये डिसीज़न लिया और खुद ही ये इस काबिल बने। मैं तो यही दुआ करती हूँ मेरी बच्ची की मनोकामना ज़रूर पूरी हो जाए।
चलिए जी, बहुत अच्छा। और वाहिगुरु जी ने बड़ा आशीर्वाद दिया आपके बच्चों पे, जो इतने अच्छे बच्चे हैं आपके।
चलो। चलो जी, मैं कहती हूँ आपके मन की <laughs> मैं बता नहीं सकती <laughs> कि मेरे को कितनी खुशी हुई जब इसका रिजल्ट।
कितने खुश हुए जब रिजल्ट आया था? टॉप किया आपकी बेटी ने जम्मू में।
चलो जी, अच्छा हुआ, ये इसकी मेहनत का रंग है, फल है जो इसको मिला। इसकी मेरे को यही था रिज़ल्ट पे कि बस इसका मन सेटिस्फाई होना चाहिए, क्योंकि इसको बहुत उम्मीद थी कि मेरा रिज़ल्ट मम्मा मेरे हिसाब से आना चाहिए। जब इसका रिज़ल्ट आया तो मैं बहुत खुश हुई। मैंने मेरे को बिलीव, रोने लगी। मैंने कहा बेटा रोना नहीं है, कोई बात नहीं। कहती मम्मा मेरे को बिलीव नहीं हो रहा। मैं कहा बेटा आप मेहनत करते थे, बिलीव क्यों नहीं होना। मेरे को बहुत प्राउड है अपनी बच्ची पे।
बहुत अच्छा।
Thank you.
आपका क्या नाम है और आप इनकी सिस्टर हैं, कितना आपको प्राउड फील हो रहा है कि आपकी सिस्टर ने टॉप किया है जम्मू में?
सर मुझे इतना अच्छा प्राउड हो रहा है कि मेरी बेस्ट बहन है, दुनिया की बेस्ट बहन है और मेरे साथ बहुत सपोर्टिव है, बहुत हंसी मजाक वाली है और मुझे बहुत प्राउड फील हो रहा है कि आज उसने ट्वेल्थ में बहुत अच्छे मार्क्स लिए। I am victory sign करेंगे कि कितना अच्छा रिजल्ट आया है इसका।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। और देखो आपके तो फैमिली बड़ी खुश है और मैं अब जानना चाहूँगा कि आपकी हॉबीज़ क्या क्या हैं और थोड़ा सा दर्शकों को बताएं कि पढ़ाई के साथ साथ और चमनदीप क्या क्या किन किन चीज़ों में इंटरेस्ट रखती है।
पढ़ाई के साथ साथ मुझे थोड़ा बुक्स पढ़ना अच्छा लगता है, थोड़ा मैं फैमिली के साथ टाइम स्पेंड ज़्यादा करती हूँ एज़ कंपैरिजन टू कहीं बाहर घूमना जाना। और इसके अलावा टीचर्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं तो उनके साथ भी बहुत अच्छा टाइम स्पेंड हो जाता है। इसके अलावा कुछ मतलब जैसे सिखिज़्म से रिगार्डिंग कुछ बुक्स वगैरह हैं तो वो चीज़ें पढ़ना मुझे अच्छे लगती हैं, ताकि मतलब एजुकेशन के साथ साथ एकेडमिक क्वालिफिकेशन के साथ साथ आप थोड़े अपने कल्चर के साथ कनेक्टेड रहें, तो उस चीज़ पर भी मेरा एक फोकस रहता है।
वेरी गुड, बहुत अच्छा। मुझे ये बात चमनदीप की बड़ी अच्छी लगी क्योंकि मैं हर बार ही बात करता हूँ कि हमें अपने बच्चों को पढ़ाना तो है, अब वेस्टर्नाइजेशन भी आ रही है, बच्चे एडवांस्ड होते जा रहे हैं, लेकिन जो अपना रिलीजियस बिलीव्स हैं, हमारा जो कल्चर है, हमें उसके साथ रहना है। तो बड़ा अच्छा है इनके माता पिता ने इन्हें सिखिज़्म के साथ जोड़ के रखा है। तो बेटा सिखिज़्म में आपने क्या क्या अभी तक पढ़ा है और कितना समय दे पाते हैं, और साथ में पंजाबी भाषा, क्या आप पंजाबी भाषा बो मतलब बोलना, लिखना, पढ़ना सब जानते हैं?
जी, पंजाबी मैं जब छोटी थी, फर्स्ट में थी, तो उस टाइम पर ही हमारे घर के साथ में ही मेरे ताया जी थे, तो उन्होंने ये क्लासेस स्टार्ट की थी छोटे बच्चों के लिए।
अच्छा।
तो वहाँ पर मैं, मेरी सिस्टर, चाचा चाची के बच्चे, हम सब लोग वहाँ पर जाते थे और कम से कम आठ नौ साल जो थे हमने वहीं पे बिताए। और वहाँ पर मतलब स्टार्टिंग से ऊड़ा ऐड़ा से लेके एंड तक हमने जो भी वो कर सकते थे, मतलब स्पेशल thanks उनको भी है क्योंकि उन्होंने ही हमें इस चीज़ के साथ लिंक किया, क्योंकि बचपन में तो मन भी नहीं करता था कि हम जाएं वहाँ पर दो घंटे बिताएं, लेकिन वो भेजते थे, फिर बहुत ज़्यादा टाइम स्पेंड करते थे हमारे साथ, तो उन्होंने काफ़ी कनेक्ट रखा हमारे साथ। और बुक्स की अगर मैं बात करूँ तो सिखिज़्म में ऐसा है कि जब आप थोड़ा पढ़ रहे हो, जैसे गुरु ग्रंथ साहिब जी की अगर मैं बात करूँ तो गुरु ग्रंथ साहिब जी में बहुत सारी बानियाँ हैं अलग अलग भक्तों की, कवियों की, तो उस चीज़ में भी मेरे ताया जी ने मुझे बहुत सपोर्ट किया और वो मुझे स्पेशली गुरुद्वारे भी लेके जाते थे। वहाँ पर हमारी एक घंटे की क्लास होती थी वीक में दो बार।
वेरी गुड,
वहाँ पर बैठ के फिर हम एक घंटा मैं और दीदी, वहाँ पर बहुत सारे लोग होते थे, वहाँ पर बैठ के वो हमें रोज़ दस बारह पन्ने पढ़वाते थे, उनका मतलब समझाना, मतलब कहीं ना कहीं हमें स्पिरिचुअली भगवान जी के साथ कनेक्टेड रखते थे, ताकि एज अ ह्यूमन बीइंग हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ जो हैं वो भूलें ना कभी भी।
बहुत अच्छा। चमनदीप, एक बिल्कुल आखिर में जो यंगस्टर्स अब इलेवन ट्वेल्थ में आ रहे हैं उनके लिए आप क्या कहेंगे? और कई बार क्या होता है कि कई बच्चों के अगर नंबर कम आए, वो उनका मोराल बड़ा डाउन हो जाता है, तो उनके लिए क्या आपका मैसेज रहेगा?
सबसे पहले तो मैं यही कहूँगी कि मार्क्स के लिए कभी भी नहीं लड़ना। मैं स्पेशली कहूँ, मुझे मार्क्स का बिल्कुल भी नहीं था कि मेरे मार्क्स ज़्यादा आने चाहिए, मुझे बस इतना था कि जितना मैं पढ़ रही हूँ ना, बस उसके हिसाब से आ जाए। ये मैटर नहीं करता कि आपकी नाइन्टी एट परसेंटेज आई है या फिर नाइन्टी नाइन परसेंटेज आई है। मैं मैटर ये करता है कि आप बहुत ज़्यादा मेहनत करो, स्पेशली अपने पेरेंट्स को देखो, अपने टीचर्स को देखो। मैं ऑनेस्टली कहूँ, पेरेंट्स के साथ तो एक अलग बॉन्ड है ही है, लेकिन अगर मैं अपने टीचर्स की बात करूँ तो वो ऐसे लगता है कि मेरे लिए एक फैमिली बन गए हैं। मैं बच्चों को यही कहूँगी कि आप अपने टीचर्स की बहुत रिस्पेक्ट करो, क्योंकि उनके पास हर वो चीज़ है जो आपको चाहिए, वो आपको सब कुछ दे सकते हैं। तो इलेवेंथ ट्वेल्थ वैसे भी एक ऐसी क्लासेस होती हैं जहाँ पर आपको बहुत ज़्यादा मैच्योर होने को मिलता है, बहुत सारी ऐसे सर्कमस्टांसेस आते हैं जहाँ पर आपके टीचर्स और पेरेंट्स आपको बहुत अच्छे से गाइड कर सकते हैं। मेरे केस में भी ऐसा ही था, मेरे टीचर्स ने मुझे बहुत सपोर्ट किया, कोई भी प्रॉब्लम छोटी से छोटी, स्पेशली ज्योति मैम, वो बेस्ट टीचर है मेरे लिए, क्योंकि उन्होंने जितना सपोर्ट किया है वो कोई नहीं कर सकता। हर छोटी छोटी प्रॉब्लम मैं उनसे शेयर करती थी। और अगर मैं आज सोचती हूँ कि मुझे ग्रेजुएशन के बाद सिविल सर्विसेज करना है, तो उसका कहीं ना कहीं क्रेडिट शायद मैं कहूँगी कि ज्योति मैम को जाता है, क्योंकि उन्होंने मुझे बहुत इंस्पायर किया। उन्होंने ही मेरे अंदर ये एक फ्यूल फायर, एक इंसर्ट इंसर्ट की कि आप कर सकते हो। तो मैं सभी बच्चों से यही कहूँगी कि प्लीज़ आप मेहनत करो, बजाय ये सोचे कि रिज़ल्ट क्या आएगा। ऑटोमेटिकली जब आप अच्छे से मेहनत करोगे तो रिज़ल्ट अच्छा ही आएगा, मार्क्स मैटर नहीं करते हैं।
बहुत अच्छा, और मुझे बड़ा अच्छा लगा आपसे बात करके। All the best for your future.
Thank you.
Chamandeep ji, जिन्होंने टॉप किया है आर्ट्स में हमारे J and K में फिफ्थ रैंकिंग पे हैं और जम्मू में ये Topper हैं। आप इन्हें शुभकामनाएं दें। इनके पिताजी, इनकी माताजी जिन्होंने इतने अच्छे संस्कार इनमें भरे, उनका भी मैं धन्यवाद करूंगा। और बड़ा अच्छा है कि अपने कल्चर के साथ कनेक्टेड हैं, इतने इंटेलिजेंट होने के साथ साथ भी अपने सिखिज़्म को आगे बढ़ा रही हैं। इसके लिए मैं मेरे को बड़ा अच्छा लगा है सुन के। और मैं चाहूँगा कि कोई भी धर्म हो, अपने परिवारों को अपने बच्चों के साथ ना उन चीज़ों को भी डिस्कस करना चाहिए, ताकि ऐसा वक्त ना आए कि उनको वो पढ़ लिख तो जाएं, इंटेलिजेंट भी हो जाएं, लेकिन अपने धर्म, अपने रिलीजन, अपने कल्चर के बारे में उनको नॉलेज ही ना हो। तो इसके लिए मैं धन्यवाद करूंगा इस परिवार की जिन्होंने अपनी बच्ची में इतनी अच्छी चीज़ें डाली हैं बचपन से ही। देखते रहें JK Media. धन्यवाद सभी को, राम राम।